नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr arpana, मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूं। हम इस चैनल में बात करते हैं कि कैसे homeopathy की दवाइयाँ हमें अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में मदद कर सकती है। आज हम लोग बात करेंगे रीजनल हार्ट वॉल एबनॉर्मेलिटी के बारे में, हार्ट वॉल मोशन एबनॉर्मेलिटी के नाम से भी जानते हैं। हमारा जो हार्ट है ये एक पंप की तरह है, तो ये एक रिदमिक वे में ब्लड को पंप करता है। अगर हार्ट के कहीं किसी पोर्शन में, किसी वॉल में कोई कॉन्ट्रैक्शन एक रिदम से नहीं हो रहा हो या कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा हो या कम हो रहा हो या ज़्यादा हो रहा हो, तो इसको हम कहते हैं हार्ट वॉल मोशन एबनॉर्मेलिटी। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे, जानेंगे क्या होते हैं इसके अलग-अलग टाइप्स और homeopathic मैनेजमेंट। दोस्तों, हार्ट वॉल मोशन एबनॉर्मेलिटी ये हो सकता है जब आपका हार्ट का कोई एक पर्टिकुलर पार्ट के जो मसल्स हैं वो एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं। तो इसके चार वैरायटी हो सकते हैं। तो अगर कभी आपने इको करवाया है, आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो इको कार्डियोग्राफी की जो रिपोर्ट होती है उसमें कभी-कभी ऐसा लिखा होता है Hypokinesia या एकाइनीसिया या हाइपरकाइनीसिया या डिस्काइनीसिया। तो इन वर्ड्स का क्या मतलब है? तो काइनीसिया जो वर्ड है ये मोशन को रिप्रेजेंट करता है, हाइपो यानी कम। तो Hypokinesia का मतलब है कि हार्ट वॉल की मोशन जैसी होनी चाहिए उससे कम हो रही है। किसी एक पर्टिकुलर पार्ट में मोशंस जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं हो रही है, उससे कम हो रही है, इसे हम कहते हैं Hypokinesia. एकाइनीसिया, एकाइनीसिया का मतलब है कि किसी पोर्शन में जो कॉन्ट्रैक्शन होने चाहिए वो हो ही नहीं रहा है। फिर हो सकता है डिस्काइनीसिया। डिस्काइनीसिया का मतलब है वो एबनॉर्मल वे में कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, बाकी मसल्स जिस तरह कॉन्ट्रैक्ट कर रही है वैसे नहीं कर रहा, वो एक अपने एबनॉर्मल तरीके से ही चल रहा है। फिर आता है टर्म हाइपरकाइनीसिया, यानी ज़रूरत से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट करना। तो दोस्तों, जब कोई पर्टिकुलर पार्ट अपने मुताबिक कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा तो उसकी एडजॉइनिंग एरिया में जो मसल्स हैं वो कंपनसेशन के तौर पे ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट करेगी, तो इसे हम कहते हैं हाइपरकाइनेसिया। तो जो Hypokinesia है वो बीमारी नहीं है, पर हाइपरकाइनेसिया हो रहा है क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन कम है यानी Hypokinesia हो रहा है, या एकाइनीसिया है यानी कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा, या डिस्काइनीसिया यानी एबनॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो इनको कंपनसेट करने के लिए हाइपरकाइनेसिया यानी कुछ मसल्स फिर ज़रूरत से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट करते हैं।
तो दोस्तों, ये जो हार्ट वॉल मोशन एबनॉर्मेलिटी है, तो इसमें हम होम्योपैथिकली क्या कर सकते हैं? तो इसको समझने से पहले हार्ट वॉल मोशन एबनॉर्मेलिटी आपको क्यों हो रहा है उस रीज़न का पता लगाना एंड अकॉर्डिंगली हमारा जो treatment प्रोटोकॉल है वो उसी हिसाब से एड्रेस करते हुए हमें देना है। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो एंड स्टेज में होती हैं, तो ऐसी स्थिति में भी homeopathy की दवाइयाँ एज अ सपोर्टिव आपको मदद कर सकती है। कई बार कन्वेंशनल सिस्टम ऑफ medicine के साथ भी homeopathy को दिया जा सकता है to improve the quality of life या जो सिम्टम्स हैं उनको बेहतर डील करने में। बीमारी का इलाज जितनी जल्दी आप शुरू करते हैं उसका आउटलुक, प्रोग्नोसिस उतना ही बेटर रहता है। तो चलिए जानते हैं क्या है homeopathy की कुछ दवाइयाँ जो आपके हार्ट वॉल को मजबूत बना सकता है और मोशन एबनॉर्मेलिटी जैसे समस्याओं में आपको मदद कर सकती है। हमारी सबसे पहली medicine क्रेटेगस। क्रेटेगस एक दवा है जो मदद करती है जब किसी प्रकार का वैल्वुलर डेफिशिएंसी हो, हार्ट के वैल्व्स जब ठीक से काम नहीं करते हैं, ऐसी स्थिति में ये जो दवा है क्रेटेगस बहुत मददगार है। छाती में दर्द होना, एंजाइना होना, ड्रॉप्सी, सूजन हो जाना, पैरों में सूजन आ जाना, आप लोगों ने ऐसा सुना होगा हार्ट की तकलीफ के वजह से पैरों में सूजन आ जाती है। तो जब ड्रॉप्सी हो, पैरों में सूजन हो, सांस लेने में दिक्कत है, जब लेटते हैं तब सांस लेना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, लेबर्ड ब्रीदिंग हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में भी क्रेटेगस एक बेहद ही उपयोगी medicine है। जो पल्स है वो धीरे धीरे स्लो हो रही है, रैपिड हो रही है, जो दर्शा रहा है कि हार्ट की स्थिति डे बाय डे खराब हो रही है। तो क्रेटेगस मदर टिंचर ऐसे कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं। इसको 10 बूंद आधे कप पानी में दिन में 2 से 3 बार आवश्यकता अनुसार लिया जा सकता है। दोस्तों, नेक्स्ट हमारी medicine है स्ट्रोफेंथस। स्ट्रोफेंथस में हम देखते हैं कि जो हार्ट का एक्शन है या एक्टिविटी है वो कमज़ोर है, क्योंकि कार्डियक मसल्स में कमज़ोरी आ रही है। तो Hypokinesia के स्टेजेस में ये बहुत ही हेल्पफुल medicine है। इसमें हम देखते हैं कि हार्ट डिजीज़ के वजह से छाती में पानी भर गया है, तो लंग्स में ड्रॉप्सी हो गया है हार्ट डिजीज़ के वजह से। इसके साथ साथ गैस्ट्रिक कंप्लेन है, हमेशा एक नोजिया बना होता है, वॉमिटिंग नहीं होती बट नोजिया की फीलिंग हमेशा बनी होती है। गले में जलन हो रही है, पेट में जलन हो रही है, तो गैस्ट्रिक कंप्लेन्स साथ में है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो गई है, डेबिलिटी आ गई है, कार्डियक मसल्स ठीक से काम नहीं कर रहे हैं, तो हम स्ट्रोफेंथस medicine को कंसिडर कर सकते हैं। इसे भी मदर टिंचर के रूप में लेना है, 10 बूंद आधे कप पानी में दिन में 2 से 3 बार आवश्यकता अनुसार इसे लिया जा सकता है। दोस्तों, अगली हमारी medicine है डिजिटैलिस। डिजिटैलिस एक ऐसी दवा जो कि फेलिंग हार्ट, हार्ट एकदम से लग रहा है अब काम नहीं कर पाएगा, एक कदम भी चलने से सांस फूल जा रही है, ऑर्थोपनिया हो रहा है, बहुत ज़्यादा सांस फूलने की समस्या हो रही है, एकदम फेलिंग स्टेज में हार्ट आ रहा है, तो ऐसे में डिजिटैलिस medicine का प्रयोग कर सकते हैं। जो डिजिटैलिस दवा है वो हार्ट में दो तरह से काम करता है। सबसे पहले जो कार्डियक गैंग्लिया है उसको स्टिमुलेट करता है और दूसरा जो कार्डियक मसल्स है उनको भी स्ट्रेंथन करता है। तो एक जो हार्ट कंडीशन ओवरऑल जो डिटोरिएट हो रही है, डे बाय डे कंडीशन ख़राब हो रही है या एंड स्टेज diseases हैं जिसमें कन्वेंशनल treatment भी चल रहा है, तो ऐसे में डिजिटैलिस medicine भी सिम्टम्स के साथ डील करने में मदद कर सकती है और सिम्टोमेटिक रिलीफ दे सकती है। डिजिटैलिस हार्ट मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन एक रिदमिक वे में हो, हार्ट की जो एक विगर है या हार्ट का जो एक स्ट्रेंथ है वो बना रहे, ऐसे में मदद करता है। तो दोस्तों ये थी हमारी तीन homeopathy की मदर टिंचर जो कार्डियक वॉल मोशन एबनॉर्मेलिटी के लिए, Hypokinesia के लिए, Akinesia के लिए या डिस्काइनीसिया के लिए बहुत हेल्पफुल हैं। दवाइयाँ हैं हमारी Crataegus mother tincture, Strophanthus mother tincture और डिजिटैलिस मदर टिंचर। दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया आपने इसको पसंद किया है। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहे। अगर आप लोग चाहते हैं मेरे से अपॉइंटमेंट लेना, आपको क्या करना है, जाना है मेरे वेबसाइट dr arpana dot com पे। वहाँ पे आप बड़े ही आसानी से अपना अपॉइंटमेंट खुद बुक कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो हमारे ऑफिस के WhatsApp नंबर पे WhatsApp के माध्यम से भी मैसेज भेज सकते हैं, वहाँ पे भी आप लोगों को अपॉइंटमेंट की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.